तो आइए दोस्तों, आज हम बात करते हैं डोंट ब्रीथ टू मूवी के बारे में। मूवी की शुरुआत में हमें देखने को मिलता है कैसे एक लड़की जो कि जंगलों के बीच से भाग रही होती है, उसके पीछे एक कुत्ता लगा होता है जिसका नाम शैडो होता है और इस लड़की का नाम होता है फिनिक्स। ये एक कार में रखी हुई बंदूक को लेने जा ही रही होती है, तब तक पीछे से एक ओल्ड मैन आता है और उसको पकड़ लेता है। फिर वो इससे कहता है कि तुम फेल हो चुकी हो। यहाँ पे ये ओल्ड मैन अपनी बेटी को ट्रेनिंग करा रहा था। इसके बाद हमें देखने को मिलता है कि वो लड़की उस ओल्ड मैन से अपनी माँ के बारे में पूछती है, जिस पे वो ओल्ड मैन कहता है कि घर में आग लगने की वजह से तुम्हारी मॉम की डेथ हो गई थी और मेरे पास उनकी कोई फोटो भी नहीं है जो मैं तुम्हें दिखा सकूं। फिनिक्स यहाँ बहुत ही ज़्यादा अकेली होती है, इसलिए वो बहुत ही ज़्यादा अलोन फील करती है। अगले दिन एक लड़की को दिखाया जाता है जिसका नाम हर्नांडिस होता है। वो उस ओल्ड मैन से कहती है कि वो फिनिक्स को टाउन में घुमाने के लिए ले जाना चाहती है। पहले तो वो मना करता है, लेकिन बाद में वो मान जाता है। फिनिक्स जब टाउन में जाती है तो वहां पे कुछ बच्चों को खेलता हुआ देखती है, जिससे उसका भी मन उनके साथ खेलने को होता है, लेकिन वो खेलती नहीं है। वहीं पे हम एक न्यूज़ पे ये देखते हैं कि कुछ ऑर्गन ट्रैफिकिंग वाले लोग हैं जो बच्चों को किडनैप करते हैं और उनके ऑर्गन को बेच देते हैं। उसके बाद फिनिक्स वॉशरूम जाती है, वहां पे एक आदमी खड़ा होता है जो कि उसका पीछा करता है। ये देख के वो काफी डर जाती है, लेकिन तभी वहां पे शैडो आ जाता है जो कि उस ओल्ड मैन का पालतू कुत्ता था। उसे देख के वो दोनों वहां से चले जाते हैं। उसके बाद हर्नांडिस उस लड़की को लेके घर आ जाती है। जब हर्नांडिस अपने घर जाती है तब बीच रास्ते में एक कार उसके सामने खड़ी होती है। कार में वही दोनों होते हैं जिसे उसने सुबह देखा था। अब वो अपनी कार में जाके बैठती है, तभी उसको पीछे से ये लोग पकड़ लेते हैं और एक हथौड़े से उसके सर पे वार करते हैं, जिसकी वजह से उसकी मौत हो जाती है। अब यहाँ पे वो लोग इस ओल्ड मैन के घर में आते हैं, जहाँ पे फिनिक्स उस ओल्ड मैन से कहती है कि मुझे यहाँ नहीं रहना है, मुझे बाहर जाके टाउन में उन बच्चों के साथ रहना है जहाँ वो बच्चे रहते हैं। लेकिन वो ओल्ड मैन उसे मना कर देता है। फिर वो ओल्ड मैन नीचे आता है और अपने कुत्ते को ढूंढने लगता है जो घर में नहीं होता है। शैडो किसी का पीछा करते करते जंगल में आ गया होता है। तभी उसके घर में दो लोग आ जाते हैं। वो ओल्ड मैन जंगल में जाके अपने कुत्ते को ढूंढने लगता है, तभी ये दोनों फिनिक्स को ढूंढने लगते हैं। जंगल में शैडो की बॉडी मिलती है जिसे गोलियों से मारा गया था। तभी वो ओल्ड मैन समझ जाता है कि कुछ गड़बड़ है। फिर वो भागते हुए घर आता है, लेकिन आखिरकार वो लोग फिनिक्स को पकड़ लेते हैं। तभी वहां पे ओल्ड मैन आता है और उन दोनों पे अटैक कर देता है। फिनिक्स को वहां से भागने के लिए कहता है। फिनिक्स भाग के जाती है और एक सेफ बॉक्स में जाके छुप जाती है, लेकिन उस बॉक्स के ऊपर एक खाली जगह होती है जहां से वो आदमी उस बॉक्स में पानी भरने लगता है, जिसकी वजह से फिनिक्स को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। उसके बाद वो इलेक्ट्रिसिटी वायर को उस पानी में डालने जाता है। तभी वो दूसरे किडनैपर्स ब्लाइंड मैन को गैराज में ढूंढते हैं, जहां पे ब्लाइंड मैन अपनी चोटों को सही कर रहा होता है। फिर वहां पे उन दोनों में लड़ाई होने लगती है, वो एक दूसरे को मारने लगते हैं। तभी ये आवाज़ सुन के तीसरा किडनैपर वहां आता है और वो आके देखता है कि उसके दोस्त का मुंह और नाक ग्लू से चपका दी गई है, जिसके कारण वो सांस नहीं ले पा रहा है, इसलिए वो उसके गाल में छेद करके उसको ऑक्सीजन देता है। और यहाँ पे वो तार उस पानी में डालने ही जाता है, तब तक वहां पे एक सिलेंडर आ गिरता है जिसमें से गैस निकलती रहती है। और जैसे ही उस करंट की तार में स्पार्क होता है, वहां बहुत ही तेजी से एक धमाका होता है, जिसकी वजह से वो मर जाता है। तब वो ओल्ड मैन फिनिक्स को उस बॉक्स से बाहर निकाल लेता है। उसके बाद वो ओल्ड मैन और फिनिक्स एक कमरे में छुप जाते हैं। वहां पे वो किडनैपर्स आते हैं। उनमें से एक किडनैपर्स का नाम होता है रेलन, जो उस ओल्ड मैन से कहता है कि मैं फिनिक्स को सारी सच्चाई बता दूंगा कि तुम उसके रियल फादर नहीं हो। ये बात सुनते ही वो ओल्ड मैन उन लोगों पे अटैक कर देता है, लेकिन वो लोग उसे घायल कर देते हैं। वो फिनिक्स को बता देते हैं कि इसने तुम्हें उस घर के बाहर से उठाया था जब तुम बेहोश थी, और ये आज तक तुमसे झूठ बोलता आया है। फिनिक्स ओल्ड मैन से बहुत नाराज होती है। फिर रेलन उन लोगों से कहता है कि फिनिक्स को ले जाके कार में बैठाओ, लेकिन तभी वो ओल्ड मैन वहां जाता है और उनको एक एक करके मार देता है। ये सब देख के रेलन अपने डॉग को उस ओल्ड मैन के पीछे लगा देता है। वो लोग फिनिक्स को पकड़ के अपने घर लेके चले जाते हैं और यहाँ पे ओल्ड मैन के घर में आग लगा देते हैं, जिसमें वो कुत्ता और ओल्ड मैन फंसे होते हैं। ओल्ड मैन उस कुत्ते को बचा लेता है और वहां से बाहर निकल जाता है। रेलन फिनिक्स को अपने घर लेके चला जाता है और उससे कहता है कि अब तुम्हें जो करना है वो करो, अब तुम आज़ाद हो। जब वो कमरे से बाहर आती है तो वहां पे हम उसी आदमी को देखते हैं, वही ऑर्गन ट्रैफिकिंग वाला क्रिमिनल। तभी वहां पे एक लेडी आती है और फिनिक्स से कहती है कि वो उसकी मदर है, और ये सुन के फिनिक्स उससे जाके गले लग जाती है। वो लेडी फिनिक्स को बताती है कि उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, उसके हार्ट में कुछ प्रॉब्लम है, इसलिए उसको हार्ट डोनर चाहिए और वो उसके फैमिली का ही होना चाहिए। फिर वहाँ हमें ये समझ में आता है कि वो लोग फिनिक्स से उसका हार्ट चाहते थे ताकि वो हार्ट उस लेडी को लगा दिया जा सके। फिर वो ओल्ड मैन बाहर एक कार खड़ी देखता है और उस कार के पास जाता है। उस कार में हर्नांडिस की डेड बॉडी होती है, जिसे देख के वो काफ़ी उदास हो जाता है। उसके बाद उसको एक आइडिया आता है। वो उस डॉग में एक बेल बांध देता है और उसको अपने मालिक के यहाँ जाने के लिए कहता है और पीछे पीछे वो खुद जाता है कुछ हथियार लेके। अब वो लोग फिनिक्स का ऑपरेशन करने जा ही रहे होते हैं, तब तक वहां की लाइट चली जाती है। तो उनमें से एक को भेजा जाता है कि जाके लाइट को देखो। जैसे ही वो बेसमेंट में जाता है, वहां पे वो ओल्ड मैन होता है और वो उसे मार देता है। फिर वो ओल्ड मैन वहां की पूरी जमीन पे पानी फैला देता है ताकि कोई भी अगर वहाँ आए तो उसको आहट समझ में आ जाए। फिर वहाँ पे तीन लोग आते हैं और जैसे कि उसने एक प्लान बनाया था, वो तीनों को मार देता है, लेकिन एक आदमी बच जाता है जो कि उसकी मदद करता है और बताता है कि वो लोग फिनिक्स का ऑपरेशन करने जा रहे हैं। वो लोग उसे पीछे के रास्ते से लेके जा रहे हैं। अब रेलन अपनी वाइफ और फिनिक्स को लेकर वहां से भागते हैं। वो लेडी फिनिक्स को अपने आप से बांध देती है ताकि वो कहीं भाग ना सके। अब रेलन अपनी वाइफ को लेके वहां से भागता है, तभी वहां पे एक स्मोक कैन आता है जिससे पूरी जगह धुआं धुआं हो जाता है और उसको कुछ दिखाई नहीं देता है। तभी वो अंधाधुंध फायरिंग करने लगता है, उसमें से एक गोली उसकी वाइफ को लग जाती है जिससे उसकी मौत हो जाती है। अब वो लेडी पूल में गिर जाती है और उसका हाथ जो है वो फिनिक्स से बंधा होता है। फिनिक्स उसके हाथ को छुटाने के लिए एक चाकू की मदद से उसके हाथ को ही काट देती है, लेकिन फिर भी वो उसमें गिर जाती है। अब उस ओल्ड मैन की रेलन से लड़ाई होती है जिसमें रेलन उसे बहुत घायल कर देता है। अब रेलन जैसे ही उस ओल्ड मैन को मारने वाला होता है तभी उसका कुत्ता वहां आ जाता है और वो रेलन पे हमला कर देता है। उसके बाद वो ओल्ड मैन उसकी दोनों आंखों को फोड़ देता है। उसके बाद वो रेलन को मार देता है। उसके बाद फिनिक्स उसके पास आने वाली होती है, तभी वो कहता है कि तुम यहाँ से चली जाओ, अब तुम आज़ाद हो। तभी रेलन पीछे से उसे चाकू मार देता है और फिनिक्स उसे तलवार से मार देती है। उसके बाद फिनिक्स वहाँ से चली जाती है। अब हमें दिखाया जाता है कि फिनिक्स उन बच्चों के साथ खेल रही है, अब वो बहुत ज़्यादा खुश है। लास्ट में हमें ओल्ड मैन को दिखाया जाता है जो कि अभी जिंदा है। यहीं पे मूवी ख़त्म हो जाती है। I hope कि आपको मूवी अच्छी लगी होगी, मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ऐसे ही चैनल पे बने रहें। Thank you for watching this video.